हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम लोग डिस्कस करेंगे cultivation of lac, culture of lac. Cultivation का मतलब ये हो गया कि खेती से संबंधित, मतलब इस हम लैक की जो लैक के जो इंसेक्ट हैं इनकी खेती भी की जाती है, कैसे की जाती है, कहाँ की जाती है, ज़रा इसके बारे में समझेंगे। जो इसकी खेती होती है झारखंड में बहुत ज़्यादा होती है, कुसुम के पौधे पे की जाती है। होता क्या है कि कुसुम के पौधे को वो कुछ एक हेक्टेयर भूमि में बोला जाता है, ये लगा के दो से ढाई लाख कमा सकते हैं एक बार के फसल में। जैसे यहाँ पे इन लोगों ने लगा दिया क्रॉप, ये फसल को अगर लगा दिया, ये सॉरी इसमें छोटा पड़ जाएगा, हम आपको इधर दिखा दे रहे हैं। मान लो ये फसल हो गया, तो फसल की जो लीफ है ऊपर की तरफ के छोड़े जाते हैं और नीचे की तरफ के, आई I mean mean, जो सरफेस है मिट्टी वाला सरफेस, यहाँ से कुछ डिस्टेंस तक, आप ये समझ लो कि इस डिस्ट इतना बड़ा अगर पौधा है तो यहाँ तक के लेयर से क्या होता है, लीफ हटा दी जाती है। इतने स्टेम से लीफ हटा दी जाती है, ऊपर के स्टेम पे छोड़ी जाती है और यहाँ पे कॉटन बांध दिया जाता है। आई I mean mean, यहाँ तक क्या होगा कि एकदम पत्ती हटा दिया जाएगा, पूरे लीफ हटा दिए जाएंगे प्लांट के, और ऊपर के जो नॉर्मल एकदम ग्रोथ कर रहे होते हैं प्लांट के पार्ट उसको छोड़ दिया जाएगा और यहीं पे क्या होगा, कॉटन लपेट दिया जाएगा, जिससे क्या हो कि जो इनाकुलेशन किया जाए ये ऊपर ना चढ़े। अब इसकी खेती का मतलब ये है कि जिस पे ये उगते हैं, कुसुम का पौधा ज़्यादा बोला जाता है, तो उस पौधे को अच्छे ढंग से उगाया जाएगा। पहले उसकी उपज अच्छे से होनी चाहिए, यानी वो उससे उपज नहीं लेना है, लेकिन उस पौधे की ग्रोथ अच्छी होनी चाहिए, उस पौधे पे कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए, डिस्टेंस कितना होना चाहिए खेतों में उस पौधे के बारे में ये नापा जाता है। अब जो कुसुम का पौधा है उसको लगाने के बाद, भाई ये पौधा इतने साइज़ का हो गया, इस बोर्ड की नाप अगर ले लो, इतने साइज़ का अगर हो गया तो यहाँ तक हमने कहा था पत्ती हटा दी जाती है, इसके बाद के लीफ को छोड़ दिया जाता है और इतने पे कॉटन बांध दिया जाता है। और होता क्या है कि कुसुम के पौधे के जो ऐसे पाँच छः ब्रांचेज निकले रहते हैं बच्चा, ऐसे पूरे नीचे से पाँच छः पाँच छः निकले रहेंगे, जैसे आप धान में देखते हो ना, धान छोड़ो वैसा फसल में, हाँ फिलहाल में तो आप गेहूं गेहूं या धान ही मान लो, क्योंकि उस हिसाब का ऐसा फसल तो इधर हमको नहीं दिखलाई दे रहा है जिसका एग्जाम्पल आपको हम दे सकें। तो आप ये जान लीजिए धान की फसल ऐसे लंबे लंबे इतने बड़े हो गए तो उसमें देखते नहीं हो कि दस बारह या पाँच छः ब्रांचेज निकले रहते हैं नीचे से ही, मिट्टी से ही पाँच छः ठो निकले रहते हैं। और होता क्या है कि वो नॉर्मल नहीं होते, जैसे ये गुड़हल या गुलाब की आप देखे होंगे टहनियाँ, वैसे ही होते हैं वो, नीचे ज़मीन से लेके ऊपर तक वैसे ही होते हैं। अब क्या होता है, श्रब्स तो आप जानते हो वैसे ही होंगे वो।
अब ऊपर की तरफ क्या होता है कि ये पूरे लीफ वाले पोर्शन बस छोड़े गए हैं, बाकी सब पे ये हो गया एक नीचे से आया ब्रांच, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया, जो नीचे से मिट्टी से आए हुए ये चारों ब्रांचेज हैं और इसके ऊपर लीफ होगा। यहाँ पे हमने क्या किया, काटन बांध दिया। काटन बांधने के बाद होता क्या है कि जैसे मान लो ये ये हो गया, इसको हमने मान लिया कि ये है वो टहनी जिस टहनी पे पहले से लगे हुए थे लैक कीट। तो लैक कीट जो लगे हुए थे वो ऑलरेडी वहाँ पे अपने एग का फॉर्मेशन कर देते हैं और उससे हटते नहीं हैं और पूरा एग उस ब्रांच पे लपेटा सा रहता है। तो उसके कुछ सेक्शन, छोटे से सेक्शन, आप ये मान लो कि एक पंद्रह सेंटीमीटर की जो इंची आप देखते हो उतनी बड़ी, या फिर इतना एकदम इतना लेंथ आप मान लो कि इतने लेंथ की कट कर ली जाती है एक मार्कर के बराबर, इतना कट कर करके बहुत सारे पीसेस ऐसे निकाल के रखे रहते हैं। उन पीसेस को लाएंगे, इन चारों ब्रांचेस के बीच में ऐसे सटाएंगे, सटा के क्या होगा, इन सबको एक साथ ऐसे करेंगे और धागे से या अपना जो बांधने वाला सिस्टम होता है उससे इसको बांध देंगे। ऐसे ही पूरे खेत के फसल पे करते चले जाएंगे। होगा क्या कि 20 से 21 दिन बाद ये जो हमने स्टिक बांधा है जिसपे एग था लैक का, वहां से लैक के कीड़े क्या होंगे, धीरे धीरे निकलेंगे और ये पूरे पेड़ पर अपना धीरे धीरे फैलाव कर देंगे, चारों तरफ अपना क्या करेंगे, हैबिटेट बना लेंगे, आवास बना लेंगे। लेकिन हमने यहाँ पे बांधा था काटन, इस काटन के ऊपर ये नहीं जाने पाते। अब क्वेश्चन ये माइंड में आएगा कि आपने काटन क्यों बांधा था सर? तो काटन बांधने का मतलब यह था बेटा कि इसके ऊपर के जो ब्रांचेज हैं, प्लांट की कुछ पोर्शन जो एपिकल पार्ट पे होती हैं वो सॉफ्ट होती हैं, अगर वहां पे कीड़े लग जाए, क्योंकि ये भी एक प्रकार का कीड़ा ही है, पैरासाइट है, मेडिकल का ये क्वेश्चन है, ये पैरासाइट होते हैं, Lac insect एक पैरासाइट है, जब इकोलॉजी में हम पढ़ते हैं कुसुम के पौधे के लिए पैरासाइट कहा जाता है। अभी क्या होगा कि इसके ऊपर जब जाने लगेगा तो एपिकल पार्ट को हार्म पहुंचाएगा और ये प्लांट क्या होगा, सूख जाएगा। अगर प्लांट सूख गया तो उसके ऊपर ये बैठे हैं जहां से न्यूट्रिशन ले रहे हैं उनके सेल सैप से, तो प्लांट के सूखने से उसके सारे सेल सूख जाएंगे और इनका न्यूट्रिएंट मटेरियल मिलेगा नहीं, तो ऑटोमेटिक ये भी क्या होंगे, वहीं पे डेड कर जाएंगे। इस वजह से ये कॉटन लगा दिया जाता है कि सॉफ्ट पार्ट जो ऊपर का है वो ग्रोथ करता रहे प्लांट, फोटोसिंथेसिस हो सके आसानी से और प्लांट भी जिंदा रहे, और इनके नीचे वाले जो स्टेम है इस पे पूरे एग का फॉर्मेशन हो जाए जिससे कोई प्रॉब्लम ना हो।
जैसे ये हमने दिखाया था, इतना स्टेम हम यहाँ पे ले लेते हैं और इस स्टेम पे देखेंगे क्या कि पूरा पूरा ऐसे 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 पूरा चारों तरफ लपेट के पूरा एग का डेवलपमेंट हो जाएगा। और इतने पार्ट पे हमने क्या किया था, यहाँ पे कॉटन बांधने के बाद छोड़ दिया था, इधर इसके लीफ हो गए, चारों तरफ ये प्लांट के लीफ हो गए, बाकी इधर की साइड तो रूट है, इससे मतलब नहीं है। अभी क्या होगा कि जब इसका सीजन धीरे धीरे ऑफ होने लगेगा तो क्या करेंगे कि इस प्लांट को यहाँ से कट कर लेंगे, कुछ पार्ट यहाँ पे छोड़ देते हैं और प्लांट को कट करके ले जाएंगे अपने घरों पर। इससे वो वाला हिस्सा पत्ती वाला निकाल देंगे, बाकी अपने हम जो लैक वाले रहेंगे उसको रख लेते हैं। फिर ये जो बचा हुआ रूट वाला पार्ट है, I mean इतना हमने काट लिया, यहाँ रूट वाला पार्ट बचा है, कुछ सीजन बाद भाई यहाँ पे बगल में चाहे तो दूसरी फसल भी हम उगा सकते हैं, खेती का डबल यूज कर लिया जाता है इस समय। और कुछ ही समय बाद देखोगे इसमें फिर से न्यू ब्रांचेज आने लगेंगे और ये ब्रांच फिर से डेवलप हो जाएगा। और डेवलप होने के बाद फिर हम अपने दूसरे साइड, भाई एक जब खेती कर लेते हैं तो ऐसा नहीं है कि हम अपना सीड बरकरार नहीं रखेंगे। जहाँ पे ये खेती होती है वहाँ के लिए ये अंडे ही उनके सीड हैं, तो कुछ ऐसे प्लांट के हिस्से छोड़ दिए जाते हैं जिसपे ये सीड बचे रहे और ये फिर उस प्लांट को कट करेंगे, इतना इतना पोर्शन, इतना एक प्लांट से अगर निकालेंगे तो हमारे उम्मीद से चार पांच सीड निकल जाएगा और इसको कट कर करके कर करके फिर अगले ब्रांचेज में बांधते चले जाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से इनोकुलेशन होता है और ये कल्टीवेशन किया जाता है। तो ये पूरी कल्टीवेशन की कहानी रही बेटा। नोट्स के अकॉर्डिंग क्या है वो भी हम आपको समझा दे रहे हैं, लेकिन जो कल्टीवेशन है, इनोकुलेशन है, इनोकुलेशन का शुद्ध अर्थ तो होता है टीका, टीकाकरण। भाई ये है ना इनोकुलेशन मतलब होता है टीकाकरण। तो टीके का मतलब ये है कि यहाँ टीका तो लगेगा नहीं, ये ट्रांसफर होगा, यानी ये लैक कीट कैसे ट्रांसफर होगा अगले प्लांट पे, अगले फसल पे, अगले जनरेशन के लिए जाएगा, इसे बोलते हैं इनोकुलेशन। यहाँ पे अगर बात कर लें इसकी तो lac cultivation is complicated process, बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। So the cultivator should know, इसलिए जो कल्टीवेटर जो खेती करने वाली जो इसके वो होते हैं उपज निकालने वाले, उनको अच्छे से मालूम होता है well about the inoculation, swarming period and harvesting of the lac. यानी जो इसकी खेती करने वाले होते हैं उनको इनका इनोकुलेशन, स्वार्मिंग, हार्वेस्टिंग ये सब अच्छे से मालूम होता है कि कब, क्यों, कहाँ, कितने टाइम कैसे करना चाहिए, नहीं पता लगे कि ये फसल नुकसान हो जाएगा, क्योंकि इसका बहुत ख्याल रखा जाता है। इस पे बहुत सारे एनिमीज होते हैं, इन्वायरमेंटल इफेक्ट होता है। भाई एक ही तो है, लैक है ना, जिसको लाह बोला जाता है, लाह या फिर गांद बोलते हैं, ये इफेक्टेबल हो सकता है किसी चीज़ से।
आई मीन इन्वायरमेंट से, क्लाइमेटिक कंडीशन से इफेक्ट हो सकता है इसको। जैसे जोरों की अगर बारिश हुई, जोरों का तूफान आया, तब भी तो इफेक्ट होगा। तो चलते हैं आगे बच्चा, हम देखते हैं अपनी फर्स्ट पॉइंट। आपने अभी देख लिया ये चीज कि lac cultivation is complicated, complicated process है। So the cultivator should know, यानी वो जानते हैं इस वजह से, नो वेल about the, किसके बारे में, inoculation, swarming period and swarming period and harvesting of lac. तो इन चीजों को वो जानते हैं जो इसकी खेती करते हैं अच्छे से, तभी तो करेंगे, वरना नहीं हाथ लगाएंगे। नेक्स्ट आपका स्टेप है बेटा इनोकुलेशन। यहाँ पे क्या है, it is a first procedure, यानी ये खेती का पहला प्रोसीजर है Inoculation Of Lac. इनोकुलेशन की जो पहली प्रोसेस है, I mean cultivation की जो पहली प्रोसेस है वो क्या है, inoculation. It is a first procedure of lac, it is first procedure of lac culture in which young nymph transfer to suitable host. Inoculation are of two types. हमने क्या बोला बेटा कि ये जो इनोकुलेशन है कल्टीवेशन का पहला स्टेप है, पहला प्रोसीजर है जो Lac Culture में यूज किया जा रहा है। इन विच यहाँ पे होता क्या है, ध्यान दीजिएगा कि Lac Culture का या इनोकुल ये कल्टीवेशन जो है, कल्टीवेशन का ये इनोकुलेशन जो है पहला प्रोसीजर है, पहला स्टेप है जिसमें निम्फ को क्या किया जाता है, ट्रांसफर टू सुटेबल होस्ट। जो सुटेबल हो निम्फ के लिए, जो होस्ट सुटेबल होगा वहीं पे इसको ट्रांसफर किया जाएगा। भाई कुसुम का पौधा सुटेबल है और पता लगे हम गेंदे के पौधे पे डाल दें तो कोई इफेक्ट होगा नहीं होगा, तो कुसुम पे ही डालना उचित होगा उसको। जो इसके स्टेप्स है inoculation are of two types, कैसा होता है, ये है नेचुरल, ध्यान देना बेटा, नेचुरल इनोकुलेशन, यानी कि ऐसी टीका सॉरी ट्रांसफर वाली विधि या इनोकुलेशन यानी स्थानांतरण आप कह सकते हो, ऐसी स्थानांतरण की विधि, क्योंकि टीकाकरण यहाँ सुटेबल है ही नहीं। अगर आप लोग टीकाकरण से समझे, क्योंकि टीकाकरण होता है अर्थ मानते हैं बच्चे यहाँ कमेंट में आएंगे, कोई नहीं। नेचुरल इनोकुलेशन का मतलब हो गया कि वो चीजें जो किसी के कराने से ना हो, खुद ब खुद वो कीड़े अपने से कर लें, आई I mean mean, प्राकृतिक ढंग से जो स्वाभाविक तरीके से होती चली जाए वो कहलाएंगी नेचुरल इनोकुलेशन। यहाँ पे कीड़ों को, I mean lac insect को उठा के किसी पौधे पे नहीं पहुंचाना है कि आप इसी पे रहो।
ये अपनी इच्छा से यहाँ से वहां, वहां से वहां जाएंगे और ये वाली जो प्रोसेस होती है ये कहीं ना कहीं Lac Culture के लिए बहुत ही नुकसानदायक होती है। भाई उनके लिए अच्छा होगा, कीड़ों के लिए अच्छा होगा, लेकिन हमारे उम्मीद से अगर हम इसको अच्छे से देखें इस पर्पज से कि लैक का क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा कीड़ों को भी घाटा कहीं ना कहीं होता है। क्या है जरा इसको देख लेते हैं। It is very simple and common process, यानी कि अगर यहाँ पे देखा जाए तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, इसमें कुछ हम लोगों को करना ही नहीं है। एंड कॉमन प्रोसेस, यानी ये कॉमनली देखा ही जाता है, ये तो लगभग कीड़ों में होगा, तो ये कौन सा इंसान है कि इसमें नहीं होगा, इसमें भी वही होगा। ये करते क्या है, move from one place to other place. I mean ये ताजमहल से कुतुब मीनार नहीं जाएंगे बेटा, एक पौधे से दूसरे पौधे पे ही जाएंगे, one place to other place by natural movement. कैसे? प्राकृतिक मूवमेंट के द्वारा, जैसे कीट फतिंगे अपना चलते हैं वैसे ये भी चलेंगे। इनके लिए कोई एरोप्लेन थोड़ी ना करना होगा कि एरोप्लेन से बैठ के जाएंगे। नेचुरल मूवमेंट के द्वारा ये आराम से इधर से उधर करेंगे। कॉल्ड natural इनोकुलेशन। जब ये खुद ब खुद यहां से वहां, इस पौधे से उस पौधे जाएंगे, इस विधि को बोलेंगे natural inoculation. It is not good for lac culture, ये अच्छा नहीं होता Lac Culture के लिए। और the natural, the natural inoculation of swarmed nymph has some drawback which are as follows. जो ये निम्फ की गुच्छे होते हैं, झुंड होते हैं, जो यहाँ से वहां जा रहे होते हैं, इसमें नेचुरल इनोकुलेशन में इसकी बहुत सारी ड्रॉबैक हैं। भाई क्या ड्रॉबैक है देख लेते हैं। पहले क्या है, इनकम्प्लीट न्यूट्रिशन। पहले ही हो गई इनकी मुलाकात कि भैया भोज्य पदार्थ है नहीं मिलेगा इनको अच्छे से, वैसे भी मर जाएंगे। In this way lac may not be able to get enough nutrient, यानी इसमें क्या होता है, in this way lac may not be able to, यानी इनको एनफ मटेरियल जो होता है nutrient from same host, from same host plant. भाई एक ही पौधे पे सब के सब चढ़े चले जा रहे हैं, पता लगा वहां से सब उस पौधे को ही चूस के खत्म कर दिए तो न्यूट्रिएंट सबको मिलेगा। और मान लो एक पौधे पे सब चढ़े, वो निकल के दूसरे पे चले गए, पता लगा पिछले वाले जो आ रहे हैं फिर उसी पे चढ़ गए, तो उनको भी नहीं मिलेगा। तो ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होता है कि एक पौधे को छोड़ के अभी कोई गया है, दूसरा फिर उसी पे आ गया, सॉरी डिस्टर्बेंस हो गया था। चलते हैं आगे। हमने क्या बोला, in this way lac may not be able to get enough nutrient from the same host plant. यानी एक पौधे से, अभी मान लो यहाँ पे एक पौधा है, यहाँ पे कुछ, कुछ लैक के कीट ये चल के आए, ये इसको सक किए और इसके बाद ये दूसरे पौधे पे चले गए, पीछे से एक झुंड और आ रहा है, पता लगा फिर ये चढ़ गए। तो जब यहाँ से सारे न्यूट्रिएंट मटेरियल को कोई सक करके चला गया, फिर इसी पे कोई आए, फिर इसी पे कोई आए, या ये घूम फिर के फिर इसी पे आ जाए, तो क्या होगा, न्यूट्रिएंट मटेरियल इनको सफिशिएंट मिल पाएगा? नहीं मिलेगा, जिस वजह से ये खुद भी डेड हो जाएंगे और प्लांट तो डेड होगा ही होगा। The lac insect due to lack of sufficient nutrients lose their proper development. यानी कि, सॉरी इसको हम हटा दे रहे हैं, आप लोग को दिक्कत होगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा बेटा बस। अभी क्या है, lac insect due to lack of sufficient nutrients lose their proper development. यानी इस Lac insect में क्या होगा, सफिशिएंट मटेरियल न मिलने की वजह से इनकी खुद की डेवलपमेंट रुक जाएगी और इनकी डेवलपमेंट रुकने के कारण thereby affecting the production of lac also. जब ये कीड़े ही नहीं रहेंगे तो लैक कहां से मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट है इरेगुलर इनोकुलेशन। भाई अगर एक ही जगह एक ही स्थान पे बार-बार जाएंगे तो लोग हमारे स्थान को पहचान लेंगे, जिस पौधे पे ये बार-बार अपना घर बनाएंगे तो उस पौधे को पहचान लिया जाएगा। लेकिन कभी इस पौधे पे, कभी उस फूल के पौधे पे, कभी उस कांटे वाले पौधे पे जाएंगे तो कोई इनका हैबिटेट अच्छे से पहचान नहीं पाएगा। तो उसका प्रॉब्लम ये होता है क्या, इरेगुलर इनोकुलेशन का। During the natural inoculation it is not it is not sure that uniform sequence of inoculation takes place. यानी एक ही वे में ये नहीं चलते हैं कि बस एक ही खेती पे रहते हैं, एक ही पौधे पे ये यहाँ पे रहने वाले नए नेचुरल वाले प्रोसेस में किसी पे भी चले जाते हैं। It inoculation is not of continuous fashion, a regular crop of lac may not be obtained, जिसकी वजह से ये आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता कि ये किस पौधे पे कीड़े पाए जाते हैं। अगर नेचुरल वाला कंटिन्यू रहता तो ये आइडेंटिफाई ही नहीं किया जा सकता था कि ये कीड़े किस पौधे पे मिलेंगे। क्लियर। नेक्स्ट है अनफेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन। भाई रेनफॉल है, सनलाइट है, हाई इंटेंसिटी ऑफ लाइट है, तेज हवा का झोंका है, ये भी क्या करता है, इफेक्ट पहुंचाता है इनके झुंडे को, सॉरी इनके झुंड को यहाँ से वहाँ जाने में। या किसी पौधे पे ये मौजूद है, वहाँ खूब जोरों से बारिश हो गई, हवा चल गया, टहनी टूट गई, पेड़ खराब हो गया, तो ये सब के सब खराब हो जाएंगे, क्योंकि ये अपनी इच्छा से वहाँ जा रहे हैं ना। हम लोग जिस पे रखेंगे, भाई हम किसी को अगर रखेंगे तो उनके लिए अच्छा घर का चुनाव करेंगे, लेकिन इनको क्या पता, ये तो कीड़े कहीं भी चढ़ के चले गए, पता लगा बारिश जोर की हुई, बगल में डस्ट था, डस्ट ने झोंका मारा, सबके सब खत्म। तो ये प्रॉब्लम इनको आ जाती है। नेक्स्ट है multiplication of parasite and predators. यहाँ पे क्या होता है बेटा कि lac insect have certain enemies, बहुत सारे इनके एनिमीज होते हैं in the form of parasite and predators, यानी शिकार और शिकारी की तरह, और किसी के ऊपर रहने वाले होते हैं, यानी इनको भी खाने वाले कोई होते हैं जो इनके ऊपर निर्भर रहते हैं। इस प्रकार से बहुत सारे होते हैं जो इनकी प्रोडक्शन को भी इफेक्ट पहुंचा सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बच्चा। तो चलते हैं बच्चा दूसरे पॉइंट पे। हमने पहला पॉइंट देख लिया इनोकुलेशन, नेचुरल इनोकुलेशन में आपने देखा कि क्या क्या प्रोसेस था, इनोकुलेशन कैसे हो रहा था। अब है आर्टिफिशियल इनोकुलेशन। इसमें क्या है कि जो भी नेचुरल इनोकुलेशन की ड्रॉबैक होती है उसको नोट करके ये कार्य खुद ब खुद हम लोगों के द्वारा ही किया जाता है। आई I mean mean, ये ह्यूमन बीइंग के द्वारा कंप्लीट किए जाने वाला वर्क है। इसमें क्या होता है कि जो पहले वाली स्टेप हमने बताया कि ये ब्रांचेस हो गए, ब्रांचेस के बीच में ब्रांचेस के बीच में मान लो ये वाली टहनी जिस पे लगा हुआ है क्या, इस पे मान लो लगा हुआ है, रुकिए एक हम वो ला रहे हैं पेज, ये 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 मान लीजिए, इसको आप ध्यान से देखिए, इसके ऊपर ये ग्रीन वाला मान लीजिए कि एग लगा हुआ जिस पे लैक कीट है। अब ये चार ब्रांचेज के बीच में ले जाके इसको हम क्या करेंगे, ऐसे बांध देंगे और बांध बांध के ऐसे हर पौधे में एक दूसरे के दूरी दूरी पे लगा देंगे, थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस देके, जिससे क्या होगा 21 दिन बाद इसमें से अंडे में से लैक निकल के इस सारे ब्रांचेस भी अपना घर बना लेंगे और फिर डेवलपमेंट अच्छे से चालू होने लगेगा। तो ये कहीं ना कहीं हम लोगों के द्वारा कराया गया, ये खुद ब खुद नहीं हुआ, इसलिए इसको बोलते <clears throat> artificial inoculation. It take place by human being. In this method check all possible drawback. हमने पहले ही बोला था कि ये किसके द्वारा होता है, ये होता है ह्यूमन बीइंग के द्वारा। इन दिस यानी इस मेथड में क्या होता है, चेक किया जाता है all possible drawback of natural inoculation, यानी नेचुरल इनोकुलेशन में जो भी गलतियां थी वो सारी चेक कर ली जाती है यहाँ पे।
In this method first of all host plant be pruned, या प्रुंड जिस जो भी पढ़ते हो प्रुंड बोला जाता है। क्या किया जाता है कि यहाँ पहले जो पौधे हैं उसकी कुछ समय बाद छटाई भी की जाती है। जो बार-बार बचे रहेंगे तो वो अपने एनिमीज़ को जन्म दे देते हैं। जो लैक के एनिमीज़ हैं वहाँ कहीं ना कहीं जर्मिनेट होने लगेंगे, इस वजह से इसकी छटाई भी होनी चाहिए। <coughs> तो इसको छांटा जाता है कब? इन जनवरी या फिर जून में। द ट्विग्स बियरिंग इंसेक्ट, जो शाखाएं धारण किया हुआ है इस इंसेक्ट निम्फ को, which are about to swarm, जो स्वार्म के लिए तैयार हो, या फिर जस्ट बिफोर स्वार्मिंग, या स्वार्मिंग से जस्ट पहले, यानी वो स्वार्मिंग वाली अवस्था में पहुंच चुका हो, उस समय की बात की जा रही है। जिस ट्विग पे, आई I mean mean, ये हो गया ट्विग, ये शाखा हो गई, इस शाखा पे ये अंडे लगे हुए हैं और इसमें से एग में से निकलने ही वाले हैं सारे झुंड और निकल के अगले प्लांट पे <clears throat> सॉरी अगले प्लांट या <clears throat> अगले स्टेम या ब्रांच पे जाने ही वाले हैं। उसके पहले क्या किया जाए कि इस स्टेम को ही यहाँ से कट करके निकाल लिया जाए। अब इस स्टेम को हम कट करके निकाल लेंगे तो इस अवस्था में क्या है हमारे पास मौजूद हो गया, ये इसमें से इंसेक्ट भी नहीं निकले हैं और सबका सब हमारे पास है और इसको लाके इसमें हम आसानी से टाइट कर सकते हैं, बांध सकते हैं। तो देखिए होता क्या है, are cut, are cut in size ranges between 20 to 30 centimetre, यानी इसकी जो रेंज होती है वो 20 से 30 सेंटीमीटर इन लेंथ में कट कर ली जाती है। Then the cut pieces of this twig are tied to fresh trees, यानी जो कट पीसेस है इसको हम क्या करते हैं, जो अच्छे पौधे हैं उसमें ले जाके हम क्या करेंगे, बांध देंगे। भाई हमने पहले ही बता दिया कि ये न्यू पौधे हैं, इसके बीचों बीच इस ट्विग को ले जाकर बांध दो, जिससे ये Lac insect इस पे धीरे धीरे ग्रोथ करने लगे। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट है बच्चा स्वार्मिंग। इसमें क्या है, it is very important phase of life cycle. जरा विंडोज खोल दो एक मिनट बच्चा, कोई नहीं, थोड़ा सा क्या हुआ कि कंटिन्यू विंडोज बंद किया, घुटन सा होने लगा है, सफोकेशन हो रहा है थोड़ा जी। तो चलते हैं आगे, <clears throat> स्वार्मिंग में देखते हैं। It is very important phase of life cycle, ये बहुत इंपॉर्टेंट फेज है किसका, लाइफ साइकिल का बहुत इंपॉर्टेंट फेज है। यहाँ पे क्या होता है कि ये जो ब्रांच है इस पे ये मौजूद जो Lac insect है उसके ऊपर जो भी एग वाला फॉर्मेशन हुआ था लैक वाला, इसमें से ये क्या करेंगे, अब निकलने की दौर आ जाती है, इनके झुंड इसमें से अब निकलने लगेंगे वन बाय वन। ये स्वार्मिंग की एक स्टेज होती है जो आगे बढ़ने वाली होती है। आगे क्या है, at this time muscles contract, at this time muscles contract यानी थोड़े कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, सिकुड़ से जाते हैं। एंड इंसेक्ट गेट डिटैच्ड, और इंसेक्ट क्या होता है, डिटैच्ड हो जाता है, छोड़ देता है। ये जो शाखाओं को पकड़ा हुआ है ना भाई, हमने क्या दिखाया है कि ये शाखा को पकड़ा हुआ है ये इंसेक्ट, लेकिन इस स्थिति में क्या हो जाएगा, ये डिटैच्ड हो जाएगा, यहां से छोड़ने लगेगा इसको। क्यों? क्योंकि इसके मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होने लगेंगे। फ्रॉम द प्लेस, यानी किस प्लेस को वो छोड़ेगा, from the place of attachment, वो प्लेस जहां से वो अटैच था उस प्लेस से वो डिटैच हो जाएगा, दूर होने लगेगा, छोड़ने लगेगा उसको। Attachment, thus it leave a hollow, और क्या होता है उसके बाद ये एक होलो कैविटी बना के रहने लगता है। विच लेटर, जहां पे कुछ समय बाद गेट कवर, वो कवर हो जाता है किससे, विथ वैक्स, मोम के द्वारा कवर हो जाता है। When these eggs are to be hatched, जब ये अंडे हैच्ड होते हैं, out out they become orange colour, और ये कैसे दिखलाई देते हैं, ऑरेंज कलर के दिखलाई देते हैं। Thus it is an indication that swarming has taken place. जब ये ऑरेंज कलर के दिखलाई दें और अंडे कैसे ऑरेंज कलर के दिखलाई दें, सॉरी यहां से देखते हैं, which later on gets cover with wax also, wax से ये ढक जाती है जो होलो कैविटी थी। When these eggs are to be hatched, जब ये अंडे टूट जाते हैं, out they become orange colour, जब ये टूट के बाहर निकलते हैं उसमें से तो इनकी कलर जो होती है ये ऑरेंज कलर की दिखलाई देती है। Thus it is an indication, यह एक इंडिकेशन है ऑरेंज कलर की जो ये इनकी बॉडी दिखलाई दे रही है, एक इंडिकेशन है किसकी, कि स्वार्मिंग अभी अभी हुआ है, टेकन प्लेस हो चुका है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, harvesting of lac. Harvesting of lac में क्या है, the process of collection of lac from host plant called as harvesting, यानी वो प्रोसेस जहां से हम कलेक्ट करते हैं पौधे और उस पौधे से लैक कलेक्ट करते हैं, ये होता है हार्वेस्टिंग। आई मीन हमने ये बहुत सारा फसल यहाँ पे उगा दिया, ये फसल पे जो भी ऐसे ऐसे लगे हुए हैं तो इनको हम इस खेत में ही छोड़ नहीं सकते ना, इस फसल को क्या करेंगे, एक टाइम आएगा कि यहाँ से हम कट करके निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसमें से हम लैक अपना ले लेंगे, यही कहलाता है क्या, हार्वेस्टिंग।
ये प्रोसेस कहलाएगा हार्वेस्टिंग। देन इसके बाद क्या है कि यहाँ पे कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व है। एक है immature harvesting. The immature harvesting of lac before swarming, यानी स्वार्मिंग के पहले अगर हो जाए तो इसको कहेंगे इमेच्योर हार्वेस्टिंग। ऐसा हार्वेस्टिंग सिस्टम जो क्या हो कि ये स्वार्मिंग के लिए बढ़े आगे, उसके पहले ही इसको कट कर लिया जाए। The harvesting of lac before swarming, यानी स्वार्मिंग के पहले निकाल लिया जाए, called immature harvesting. The lac which obtained by this method is called eri lac. यानी इस मेथड में जहां स्वार्मिंग नहीं होने पाता है और पहले ही निकाल लिया जाता है उसे बोलते हैं एरी लैक। और दूसरी तरफ जो है मेच्योर हार्वेस्टिंग, यहाँ क्या होता है, the harvesting of lac after swarming, यानी हार्वेस्टिंग क्या होता है यहाँ पे स्वार्मिंग के बाद की जाती है, इज कॉल्ड मेच्योर हार्वेस्टिंग, इसको बोलते हैं mature harvesting. The lac is obtained by this method called mature lac. इस मेथड के द्वारा जो Lac Culture किया जाता है उसे बोलते हैं मेच्योर लैक। और जो क्या है यहाँ पे इमेच्योर लैक है, इसमें निकलने वाले को बोलते हैं एरी लैक। तो ये हार्वेस्टिंग थी। आई होप आप लोगों को सारा क्लियर हो चुका होगा अच्छे से। और प्लीज नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, लाइक का बटन दबाना ना भूलें, शेयर जरूर करिए जिससे हमारे चैनल का लाभ सबको मिल सके और हमारा भी एनर्जी बढ़ता रहे, जिससे हम और भी ज़्यादा आपको वीडियो दे सकें। Thank you for watching my video.